Hey everyone, welcome to Wise Stock Research. मेरा नाम है mukul choudhary and the daily analysis is here. तो ट्रेडर्स, सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं Nifty 50 से। आज आप देख सकते हैं मार्केट में एक चीज़ दोबारा से शुरू हो गई है एंड, uh, वो है ट्रेंड कंटिन्यूएशन। मार्केट पहले ऐसे चल रही थी, यहाँ पर मैंने आप लोगों को चीज़ साफ साफ बताई थी कि ये कितना ऊपर जाएगी वो ये दर्शाएगा। ये जो यहाँ से लेके यहाँ तक का 50% है, जो समवॉट I guess 400 पे था या पता नहीं 350 पे था, ऐसे कुछ पे था, उसके ऊपर जब तक ट्रेड नहीं करेगी जब तक हम लोग अभी कंफर्म नहीं कर सकते। तो एवरी राइज पे मार्केट सेल की अपॉर्चुनिटी बनाएगी। सो यहाँ पर मार्केट में भी शायद इतने इंटरेस्टेड नहीं थी सेल बनाने के लिए, यहाँ पर नहीं थी, यहाँ पर उसको बहुत अच्छा लेवल मिला और उसने शॉर्ट मारे हैं। ओके, सो बेसिकली ये जो लेवल है आपका 19200 के करीब का, ये इसने एक रेजिस्टेंस का काम किया है। एंड उसके बाद से आप देख सकते हैं मार्केट एक क्या चीज़ कर रही है, ये नीचे जा रही है। और अगर आप यहाँ पर देखेंगे मार्केट स्विंग्स भी बना रही है। अगर आप ध्यान देंगे मार्केट ने यहाँ पर एक स्विंग बनाया है, मार्केट यहाँ पर एक स्विंग बना रही है एंड यहाँ पर भी एक स्विंग बना रही है। ओके, सो एक चीज़ क्लियर है कि जो डायरेक्शन यहाँ से जा रहा है, प्रेशर इस टाइम पे नीचे की तरफ ही है और सेलर्स मोस्ट प्रोबेबली वापस आ गए हैं। सो इस टाइम पे, और एक चीज़ और, अगर मैं डेली चार्ट ओपन करूं और डेली चार्ट पे मैं यहाँ से इस टॉप से यहाँ तक अगर मैं 50% लगाता हूँ टॉप से लेके यहाँ तक, तो आप एक चीज़ देख सकते हैं मार्केट जो 50% है 19036 या फिर 19050 ले लो आप, इसको ऑलरेडी ब्रेक कर चुका है। ओके, और बंद कहाँ पर हुआ है, 19,000 के नीचे। ऑलराइट, सो अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि मार्केट ने जो अपसाइड थी अपनी वहाँ पर कहीं ना कहीं टिक नहीं पा रहा है। सो अब यहाँ से कंक्लूजन क्या आता है हमारा, हमारा जो कॉन्टेक्स्ट है ये सारी चीज़ें बात करने के बाद वो ये है कि हर राइज पे every rise will be a selling opportunity. Okay, इसका मतलब ये है। तो कॉन्टेक्स्ट क्लियर हो गया हमारा, सॉर्टेड। ओके, अब समझते हैं कि कौन-कौन से लेवल्स होंगे जहां पर हम, अ, चीज़ को चेक करेंगे एंड अपना वो बनाएंगे, सेल का एरियाज बनाएंगे। सो अब देखिए आपके सामने प्योर, बिल्कुल प्योर प्राइस एक्शन को हम फॉलो कर रहे हैं यहाँ पर। सबसे पहले हम लोग एक चीज़ यहाँ नोट करते हैं कि प्राइस ने इस लेवल से, फ्रॉम this level, price ने एक फ्लैग बनाने की कोशिश की थी, उसको ब्रेक दिया, फिर फ्लैग बनाया, फिर ब्रेक दिया। सो एक लेवल आपके सामने बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है and that is this level.
19065 से लेके 90, अरे यार एक सेकेंड, 50 हो गया ये, ये ले लो आप, हो क्या रहा है भाई ये जी, ठीक है। ये आपका फर्स्ट रेजिस्टेंस है। मैंने भी आज इसी जोन पे शॉर्ट किया था इसी लॉजिक के साथ, मैंने आपको बताया भी था वो कि यहाँ पर market some sort of rounding bottom का एक फेलियर दे रहा है, ये है वो है। और अगर आप एक चीज़ और नोट करेंगे, यहाँ पर मार्केट ने एक और चीज़ की है, अगर आप देखोगे यहाँ पर ये डब्ल्यू पैटर्न भी बहुत लोगों ने ट्रेड करने की कोशिश की है, यहाँ पर भी किया है, और ये लेवल भी यहाँ फेल हुआ। ये मैं वीडियो में बनाना भूल गया था, आपको बताना भूल गया था ये चीज़, तो ये भी यहाँ फेल हुआ है। तो जब भी डब्ल्यू पैटर्न फेल होता है हमेशा एक अच्छा मूव आता है, और जब भी एम पैटर्न नीचे जाने से फेल होता है तो एकदम से रिकवरी आती है। ये बहुत कॉमन पैटर्न है, अगर एक तरफ भी कोई इंसान चूकता है इस पैटर्न को कंटिन्यूएशन देने में तो रिवर्सल आता है बहुत अच्छे वाला। तो ये चीज़ आज यहाँ पर भी हुई है। हम लोगों का एम 19,000 था, हमने यहाँ पर प्रॉफिट बुक किया था। इसके बाद मैंने मार्केट को ट्रेड नहीं किया है, ओके, बिकॉज मैंने आपको क्या बताया था कि अभी मार्केट जो है मुझे थोड़ा साइडवेज लग रही थी, तो इस वजह से मैंने इसमें ट्रेड नहीं किया, मोमेंटम हल्का सा लो था। So now what I am waiting for is इस जोन के पास, इस जोन के पास अगर मार्केट एक पुल बैक देती है, कुछ ऐसा देती है, तो यहाँ पर मैं सेल बनाऊँ, ओके। अब अगर कल प्राइस यहाँ से नीचे टूटती है तो एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है, हम लेफ्ट पे जाते हैं ज़रा प्रॉब्लम को समझने के लिए। ये जोन जो है, दिस जोन, ये जोन, इस जोन पे आएगा पहला सपोर्ट, और ये सपोर्ट आता कहाँ पर है, 18940 से लेके 920। प्राइस अभी कहाँ पर है, 990 980 के पास है, और अगर इसी के पास ओपन होती है और नीचे जाती है तो आपका 40-30 पॉइंट मार्केट नीचे ब्रेक होगी और सपोर्ट आ जाएगा। तो ये फीजिबल नहीं है। और आप हमेशा ध्यान रखिएगा, जब भी हम पोजीशंस बनाते हैं हमें स्पेस चाहिए, मार्केट कितना गिर सकती है, कितना भाग सकती है। अगर स्पेस ही 20 30 40 पॉइंट की है तो उसके अंदर ट्रेड बनाना मुश्किल हो जाता है। स्कैल्प आप कर सकते हैं, no problem with that, but trade बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और मैं यहाँ बात कर रहा हूँ एक ऑप्शन बायर की जिसको कंसिस्टेंट रहना है, तो कंसिस्टेंसी के लिए उसको क्या करना है, अपने ट्रेड्स चुनने पड़ेंगे। ऑप्शन बायर का हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखना, ऑप्शन सेलर जो है ना वो किसी से भी जाके भिड़ सकता है, पिट पिटा के आ जाएगा, बट वो अगले दिन खेल लेगा। ऑप्शन बायर के साथ सीन क्या है, वो सबके साथ भिड़ नहीं सकता। Option buyer is the weakest link in the food chain. अगर उस वो खेल गया अच्छी तरीके से तो वो शेर बन जाता है, but most of the time वो एक रैबिट रहता है। उसका काम बड़ा सिंपल है, जिस तरफ शेर जा रहा है उसके पीछे दुपक दुपक के उसको पैसा कमाना है। उसको बेसिकली जो भी शेर छोड़ रहा है छोटा मोटा खाना, उसको खा के अपना काम चलाना है, वो शेर से भिड़ नहीं सकता। और ऑप्शन सेलर जो है वो आपका गीदड़ है, वो या तो कभी कभार ग्रुप में घेर के शेर को शेर से मज़े ले लेते हैं या फिर कभी कभार शेर उनसे मज़े ले लेते हैं, तो वो वाली गेम चलती रहती है उनके साथ। बट यहाँ पर ऑप्शन बायर के पास नहीं है कोई भी। ओके, सो ये ध्यान रखिएगा आप, इस जोन पे आप लोग सोच समझ के ट्रेड करिएगा। और ये जोन एक रिवर्सल का भी काम कर सकता है, अगर यहाँ पर कोई डब्लू पैटर्न बना तो यहाँ पर रिवर्सल भी आ सकता है इस जोन तक। You should be clear about it. एक चीज़ ध्यान रखना, डायरेक्शन नीचे है, कोई भी पुल बैक आएगा ये हम सेल करेंगे, ये आप अपने दिमाग में डाल लो बात। पहला एरिया है 19050 जहाँ पर सेलिंग बनेगी, उसके बाद है नाइनटीन ज़ीरो नाइनटीन वन हंड्रेड। ये दो जोन्स हैं जिसको मैं देख रहा हूँ जहाँ पर सेलिंग बनेगी। आज I guess कोई न्यूज़ भी है, फेड की न्यूज़ है या कल थी मुझे याद नहीं है, आ, कुछ है न्यूज़। अगर उससे कोई इम्पैक्ट आया, कोई बड़ा गैप अप गैप डाउन कुछ ऐसी चीज़ हुई तो भी आपने किस चीज़ का ध्यान रखना है। मान लो अगर कोई बड़ा गैप अप हो गया, लेट्स से यहाँ तक हो गया या फिर 100 तक हो गया या फिर 140 तक हो गया, ये तीनों के तीनों जोन ऐसे हैं इस टाइम पे जहाँ पर हम लोग सेलिंग के बारे में सोचेंगे। अगर मार्केट पहली कैंडल से कुछ ऐसा करती है तो भी हम सेलिंग प्लान करेंगे, या अगर प्राइस छोटी सी कैंडल बनाती है, थोड़ा साइड घूमती है, ऊपर जाती है, फिर एकदम से नीचे जाती है, समथिंग लाइक दिस, मतलब कुछ एम पैटर्न बना रही है, कुछ कर रही है, तो भी हम लोग सेल प्लान करेंगे। अनलेस अनटिल प्राइस एक ग्रीन कैंडल बनाए, थोड़ा सा साइडवेज टिके या एक दो ग्रीन कैंडल बनाए, साइडवेज आए, उसके बाद फिर ब्रेकआउट दे, तब तक नहीं होगा जब तक हम लोग बाय प्लान करेंगे। अगर ऐसा कुछ होता है तो हम बाय प्लान करेंगे, नहीं तो मोस्ट ऑफ द केसेस में ऐसा कुछ होता है, रिजेक्शन होता है पहली कैंडल पे, तो हम लोग सेल प्लान करेंगे बाय फेल। डायरेक्शन का ध्यान रखिए, मार्केट नीचे जा रही है, मार्केट की लास्ट मेमोरी क्या है, एवरी पुल बैक पे सेलिंग हो रही है। क्लियर? ठीक है, I hope this is fine. और गैप डाउन पे मैंने आपको बता दिया ये जोन है, एंड इस जोन पे भी मोस्ट प्रोबेबली एक डिसेंट सपोर्ट आ सकता है। मैं एक बार दोबारा क्लियर कर देता हूँ यार, ये जो जोन है आपका, ये जोन भी आपका सपोर्ट का है, इस जोन पे भी आपका एक बाइंग आ सकती है यहाँ पर, और इस जोन पे भी आ सकती है। ये जोन मैंने आपको बता दिया 18960 और ये है 18900। तो बेसिकली आप लगा लो ये 60-70 पॉइंट की जो रेंज है ना, इसमें कहीं ना कहीं एक रिवर्सल आ सकता है। मैं कहीं से ही नहीं बोल रहा कि बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है या कुछ है, डायरेक्शन नीचे ही है, बट यहाँ पर सेल करने में प्रॉब्लम ये है कि कभी-कभार सब कुछ सही होता है, मार्केट ऐसे करके नीचे जा रही है और एकदम से ऊपर निकल जाती है। क्यों? क्योंकि या तो बहुत दिन से सेलिंग हो रही है, लोग बुकआउट करना चाहते हैं, नए प्लेयर्स को भगाना चाहते हैं जो अभी शॉर्ट कर रहे हैं, तो ये सब चीज़ें पॉसिबल हैं, तो आप ध्यान रखिएगा। अब हम आते हैं bank nifty पे, एंड कल निफ्टी की एक्सपायरी है, सो हम लोग उस हिसाब से ट्रेड करेंगे अपना। ओके, तो आपका ये हो गया। नाउ अब एक काम करते हैं, एक सेकेंड, या अब आप देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, मार्केट ने यहाँ पर क्या किया है, सेम चीज़ है, दो उसमें थोड़ी सेलिंग थी, इसमें हल्की रिकवरी हुई है, बट कॉन्टेक्स्ट वही सेम है। आप देखो कॉन्टेक्स्ट बिल्कुल सेम है, मार्केट सेलिंग सेलिंग बनाई जा रही है, यहाँ पर भी सेलिंग हो रही है, यहाँ पर भी सेलिंग हो रही है, मार्केट यहाँ पर भी सेलिंग बना रही है, यहाँ पर भी सेलिंग बना रही है, यहाँ टिकी है। अब अगर कल 42,600 के नीचे मार्केट टूटती है तो क्या होगा, प्राइस वापस से 42,400 को चेक करेगी, ये ध्यान रखिएगा। ओके, और प्राइस अगर 43,100 के पास आती है तो हम सेलिंग का प्लान करेंगे, will plan selling here. Okay, इसमें भी एवरी राइज पे सेल आएगा, दिमाग में डाल लो ये बात। और जब तक 43,600, कहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर 43,600 bank nifty में नहीं निकलता, जब तक आप अपने दिमाग में डाल लो कि ऑलमोस्ट एवरी राइज पे ना सेलिंग ही होनी है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। अनलेस अनटिल हम लोगों को दोबारा से इस लेवल से कोई डब्लू पैटर्न बन के मौका मिले तो हम लोग बाय प्लान कर पाएंगे और हमारा टारगेट मोस्ट प्रोबेबली 42,700 हो जाएगा या फिर यहाँ पर 43,000 के करीब हो जाएगा। ओके, तो इस टाइप के हमारे टारगेट्स होंगे। बट मुद्दा ये है, मोटी पिक्चर ये है कि डायरेक्शन नीचे की तरफ है। ओके, एवरी राइज पे क्या होगा, सेल होने वाला है, unless until market and patterns बनाना चालू कर दे या जो ब्रेकआउट देने के बाद पुल बैक ले रही है उससे ऊपर निकलना चालू कर दे, तो दैट्स अ डिफरेंट पॉइंट। और दूसरी चीज़, न्यूज़ का एलिमेंट है शायद आज रात को, मैंने नहीं चेक किया है, मैंने भी जो थोड़ा उड़ता उड़ता सुना था मैं वही बता रहा हूँ आपको। तो अगर न्यूज़ का एलिमेंट है तो कोई गैप अप गैप डाउन हो सकता है मार्केट में, तो आपको उसके बाद प्राइस को ऑब्जर्व करना है, प्राइस में फेलियर हो रहा है या फिर एक्सेप्टेंस आ रही है, वो सारी चीज़ों का हमको ध्यान देना पड़ेगा। So I hope this is clear, आपको पसंद आई होगी वीडियो। एंड जो लोग नए हैं इस चैनल पे, Wise Stock Research के कम्युनिटी है, आप लोग अगर वो ज्वाइन करना चाहते हैं तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है वीडियो का, जिसमें सारा क्राइटेरिया बता रखा है कि आप कैसे ज्वाइन कर सकते हो, तो मेक श्योर आप वो ज्वाइन करें। एंड हमारी एक नई सीरीज़ भी शुरू हुई है कॉमन सेंस trading, जिसमें जिसकी फर्स्ट वीडियो आ चुकी है यूट्यूब पे, वो भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप जाके ज़रूर देखिएगा उस वीडियो को। उस वीडियो में मैंने काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में आपके साथ डिस्कशन किया हुआ है। एंड अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। So I will see you in the next video. Thank you for watching.